नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ सौम्या जैन और स्वागत है आपका बॉलीवुड की कुछ तमाम खबरों में। जी हां, बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान बहुत जल्द फिल्म पठान में नजर आने वाले हैं और इसी बीच शाहरुख खान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पठान का न्यू पोस्टर शेयर किया है, जिसमें पहली बार शाहरुख खान, दीपिका और जॉन एक साथ नजर आ रहे हैं। फिल्म पठान को रिलीज होने में महज 55 दिन बाकी हैं। ऐसे में शाहरुख खान ने फिल्म का एक नया पोस्टर जारी किया है। सलमान खान की आने वाली फिल्मों को लेकर यूं तो ऑडियंस हमेशा से ही उत्साहित रहती है, लेकिन उनकी अपकमिंग फिल्म किसी का भाई किसी का जान की रिलीज को लेकर ऑडियंस कई गुना ज्यादा उत्सुक नजर आ रही है। उनकी मोस्ट अवेटेड फिल्म किसी का भाई किसी का जान इन दिनों कई कारणों से सुर्खियों में बनी हुई है। हाल ही में इस फिल्म की शूटिंग पूरी होने की खबर सामने आ रही है। एक्शन कॉमेडी फिल्म किसी का भाई किसी का जान में सलमान खान के साथ पूजा हेगड़े नजर आने वाली हैं। सुपरहिट फ्रेंचाइजी हेरा फेरी के तीसरे पार्ट की सुपरकास्ट में कार्तिक आर्यन का नाम जुड़ चुका है। इस फिल्म में वह अक्षय कुमार की जगह राजू का किरदार में नजर आएंगे। कुछ समय पहले अक्षय कुमार ने खुद खुलासा किया था कि वह हेरा फेरी 3 का हिस्सा नहीं है। इस बात से सुनील शेट्टी और अक्षय कुमार के फैंस को तगड़ा झटका लगा है। अब खबर आ रही है कि कार्तिक आर्यन से पहले वरुण धवन को फिल्म हेरा फेरी 3 ऑफर हुई थी, लेकिन वरुण धवन ने फिल्म में काम करने से मना कर दिया। सिद्धार्थ मल्होत्रा फिल्म योद्धा को लेकर चर्चा में है। फिल्म योद्धा की रिलीज डेट पोस्टपोन कर दी गई है। अब उनकी यह फिल्म 7 जुलाई 2023 को थिएटर में रिलीज होगी। फिल्म योद्धा को लेकर दर्शकों के बीच गजब का उत्साह देखा जा रहा है। सिद्धार्थ मल्होत्रा, दिशा पाटानी की यह फिल्म एक सच्ची घटना से इंस्पायर्ड होगी। बता दें कि पहले ये फिल्म 11 नवंबर 2022 को रिलीज होने वाली थी। बॉलीवुड की चुलबुली एक्ट्रेस श्रद्धा कपूर को आपने पर्दे पर कई तरह के रोल्स में देखा होगा, मगर जल्द आप एक्ट्रेस को बहुत अलग रोल में देखेंगे। सिल्वर स्क्रीन पर ऐसा पावरफुल रोल मिलना श्रद्धा कपूर के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। सुनने में आया है कि श्रद्धा बड़े पर्दे पर कश्मीरी लड़की रुखसाना कौशर का रोल अदा करेंगी। बॉलीवुड की तमाम खबरों में बस इतना ही। बने रहिए खबर मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ के साथ।